दूसरे चरण में सटीक बैठेंगे माया के वोट बैंक समी करन। लोगसबा चुनाब के दूसरे चरण में 18 अपैल को होने वाले मरतान में उत्तर प्रदेश की 8 सीटों बर BSP, SP, R&D गटपंदन का खासकर मायावती का बहुत कुछ दावपर है। इस 8 सीटों पे 4 SC के लिए अरक्षित हैं। 2014 में BSP ने इन सभी 8 सीटों को जीता था जिनमें से नगीना, अलिकर्ड, हातरस और आगरा शामिल है। मायावती ने नगीना, बुलंशेर और आगरा सहित 8 सीटों से 6 पर अपने उम्मीदबार खड़े किये हैं। विशलेशेरन का समानना है कि इस चर्ण की अधिकतर सीटों पर भाजबा और बसबा के बीच कड़ी टकर है। केवल हातरस पर सपा का उम्मीदबार है। सपा ने यहां रामजी लाल सुमन को उतारा है। इन 8 सीटों पर दलित, जाटों, गूजों और मुसल्मानों की महत्तपुन आवादी है। नगीना, अम्रोहा, अलीगर्ड और आगरा में दलितों और मुस्लिमों की अच्छी आवादी है। 40% और 50% के बीच है। बुलिंड शहर हातरस मत्रा और फतेपुर में जाटों और गूजों की अवादी भी अच्छी खासी है। 2014 के चुनाव के इस तरह इस बार सामपरता एक माहौल नहीं है। लेकिन योगी अधित्यनाथ ने पिरचार के दौरान दंगे के मुद्दे को हवा देने की कोशिश जरूर की है। वहां महागटबंदन भगवान फैक्टर को काटने के लिए दलित मुस्लिम वोट बैंक को एक जुट करने की कोशिश कर रहा है। कठिन पिर्चिदिन्दी को देखते हुए भाजपा ने दो आरक्षिस सीटों पर अपने पित्याक्षी इस बार बदल दिये हैं। चुनाव विशेशक कहते हैं कि इन पर आरक्षिस सीटों को गैर दलित वोटों का हस्ताशिप निर्नायक भूमी का निभाएगा। अधिक मुस्लिम आबादी वाले अम्रोहा और लिगर जैसे कुछ खास आरक्षिस सीटों पर बस्पा जरूर मजबूत हो सकती है। क्योंकि उत्तर प्रदेश का सारा माहौल जा रहा है सपा और बस्पा के पाले में उसका एक विशेश कारण रहा है कि मुदी सरकार का पांस साल का कारेकाल जो भी उन्होंने वादे किये वो नहीं करे चाहें वो नौकरियों का है, चाहें किसानों का हो, चाहें GST ने कहा कि देश में पांस साल का अपना कारेकाल तो गिनवाया नहीं, अब करते हैं पाकिस्तान की बात, राम मंदिर नहीं चला तो अब लेते हैं हनुमान का साथ, तो भाजपा का नहीं है कोई भी भरोसा, नंबर वन की चूटी पार्टी है भाजपा, उन्होंने अपने च खराब ना करें, बहुजन समाज को एक वुजुट वोट को एक जगे एकत्रित करके डालें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें, ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें, आप पे सबसे पहले